हम तैयारी कर रहे हैं राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा की। ये हमारा विज्ञान का सेकंड वीडियो है। समय न बर्बाद करते हुए हम डायरेक्ट अपने क्वेश्चंस पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, वसा के परीक्षण के लिए किस विलयन की आवश्यकता होती है? वसा के परीक्षण के लिए किस विलयन की आवश्यकता होती है? आयोडीन, कॉपर सल्फेट, सोडा, कोई नहीं। तो इनमें से हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसमें से हमारा सही आंसर हो जाएगा आयोडीन। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? आयोडीन। फैट का जो परीक्षण होता है बच्चों वो किससे किया जाता है? आयोडीन से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। प्राकृतिक चयनवाद किसने प्रतिपादित किया? प्राकृतिक चयनवाद किसने प्रतिपादित किया? तो बच्चों ये जो थ्योरी थी ये हमारी थी डार्विन की। किसकी थ्योरी थी? डार्विन की। इनका कहना क्या था कि प्रकृति स्वयं चयन करती है कि कौन जो है वो आगे भविष्य में जिंदा रहेगा। ठीक है, इसका इन्होंने एक और टॉपिक दिया था जिसमें इन्होंने कहा था सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, यानी अलग-अलग प्रजातियों में से वही प्रजाति अगली पीढ़ी में जाएगी जो सबसे मजबूत होगी, जो सबसे दृढ़ होगी। इसी को इन्होंने नाम दिया था प्राकृतिक चयनवाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इनमें से कौन वास्तविक मछली है? कौन वास्तविक मछली है? क्रेफिश, जेलीफिश, फ्लाइंग फिश या कटल फिश? तो यहाँ पे आपको बड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा कि कौन है असली फिश, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगी बच्चों कि ऑप्शन सी जो है हमारा फ्लाइंग फिश, ये ओरिजिनल फिश होती है। इसमें क्या होती है कि एक आपकी जो है एक मछली होती है ऐसे, ठीक है, मछली होती है और उसके जो ये वाले पंख होते हैं वो उसको वो इतना ज़्यादा फैला लेती है और कि वो पानी पे उड़ सकती है थोड़े दूर तक। वो उसको इतना ज़्यादा फैला लेती है कि वो पानी पे उड़ सकती है। इसीलिए हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा? Flying fish. Option C flying fish is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। निम्न में से कौन से जंतु अंडे देते हैं? पेंगोलिन, प्लेटिपस, मोंगूस, ओपोसम। तो हम आपको बताना चाहेंगे बच्चों, डक बिल प्लेटिपस जो होता है वो एक मैमल होता है, लेकिन फिर भी ये अंडे देता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? प्लेटिपस। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन उत्सर्जी अंग नहीं है? कौन उत्सर्जी अंग नहीं है? ध्यान देंगे, वृक्क तो किडनी तो होता ही है, प्लीहा, यकृत, फेफड़ा। तो यहाँ पे हमारा जो बच्चों है ऑप्शन बी प्लीहा, ये एक उत्सर्जी अंग नहीं है, जबकि किडनी जो है ये हमारा यूरिन फॉर्मेशन करता है। यकृत जो है ये भी आपका प्योरेट करता है ब्लड को, और फेफड़ा जो है ये आपका वायु का उत्सर्जन करता है, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालता है, तो यानी कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन फेफड़ा करता है। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कौन स्पर्शक से भोजन ग्रहण करता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, कौन स्पर्शक से भोजन ग्रहण करता है? तो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगी, ये जो हाइड्रा होता है उसकी इस तरह से कुछ कुछ आकृति होती है और इसमें ऐसे ऐसे स्पर्शक निकले होते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे स्पर्शक निकले होते हैं, इन्हीं को हम बोलते हैं स्पर्शक। इन्हीं के जरिए ये भोजन जब इसके पास आता है तो इसको इस तरह से कैप्चर करके अपने मुंह में डाल लेता है। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? ऑप्शन ए हाइड्रा। कौन स्पर्शक से भोजन ग्रहण करता है? तो ऑप्शन ए हाइड्रा हमारा सही आंसर हो जाएगा बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। पैरामीशियम में चलन अंग है। पैरामीशियम में चलन अंग है यानी पैरामीशियम किसके जरिए चलता है? तो यहाँ पे जो बच्चों हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बच्चों आपका सीलिया। क्या हो जाएगा? Option A cilia. ये इस तरह से होता है, एक सेकेंड देखिए, ये पैरामीशियम जो है वो हमारा कुछ इस तरह से होता है और इसके बॉडी पे ऐसे छोटी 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 लाइंस जैसे मतलब रोएं जैसे निकले होते हैं, बाल समझिए एक तरह से, इन्हीं को हम बोलते हैं सीलिया। और इसी सीलिया के ज़रिए जो है ये अपना चलन यानी मूवमेंट करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मानव का अवशेषी अंग है। अवशेषी अंग क्या होते हैं? ऐसे अंग जो हमारे शरीर में हैं, क्योंकि पहले जो हमारी पुरानी पीढ़ियां थीं उसमें वो आवश्यक थे, लेकिन आज के डेट में ये अंग हमारे लिए कोई भी फ़ायदा नहीं करते हैं, फिर भी हमारे शरीर में ये अंग मौजूद हैं। तो पूछ रहा है कि यहाँ पे जो जो ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें में से कौन से ऐसे अंग है जो मानव का अवशेषी अंग है। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन ए कर्ण पेशियाँ, यानी कान की जो पेशियाँ हैं वो हमारी अवशेषी अंग हैं। इसी तरह से हमारे बाल, हमारे नाखून, ये सब भी अवशेषी अंग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। तो सबसे पहले तो हमें जानना होगा अनवीकरणीय ऊर्जा क्या होती है। अनवीकरणीय ऊर्जा वो होती है जिसको हम दोबारा से रिन्यू ना कर सकें, मतलब कि बार बार उसका यूज़ हम ना कर सकें, एक समय पे वो ख़त्म हो जाएगी, है ना। ऐसा नहीं है कि वो बहुत समय के लिए हमारे पास है, कुछ लिमिटेड समय के लिए, और अगर हमने उसका ज़्यादा इस्तेमाल किया तो वो ऊर्जा के स्रोत खत्म हो जाएंगे। ऐसे ऊर्जा के स्रोतों को हम कहते हैं अनवीकरणीय। तो यहाँ ऑप्शन में देखिए सौर ऊर्जा, तो सूर्य तो हमेशा हमारे पास है, जल ऊर्जा ये भी हमेशा हमारे पास है, पवन ऊर्जा तो ये भी हमारे पास है। तो ये तीनों जो हैं वो नवीकरणीय ऊर्जा हैं। जबकि हमारा जो आपका ऑप्शन बी है जीवाश्म ईंधन, ये क्या है? ये अनवीकरणीय ऊर्जा है। ये क्या है बच्चों? ये अनवीकरणीय ऊर्जा है। तो हमारा ऑप्शन बी जीवाश्म ईंधन अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। नेक्स्ट देखते हैं, ध्वनि के तारत्व से संबंध है। अब ध्वनि के तारत्व से संबंध है तो सबसे पहले हमें जानना होगा कि तारत्व क्या है। तो जब हम कोई भी आवाज़ सुनते हैं, हमारा दिमाग उसको किस तरह से ग्रहण करता है या किस तरह से उसको महसूस करता है, उसी को कहते हैं ध्वनि का तारत्व। जैसे इस समय आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो आपको मेरी आवाज़ सुन के हल्का फुल्का ये अनुभव हो रहा होगा कि हाँ, ये किसी लेडी की आवाज़ है। तो ऐसा हमारा दिमाग अनुभव कर रहा है, इसी चीज़ को हम कहते हैं तारत्व। पर इसका संबंध किससे है? तो ध्वनि का तारत्व संबंधित होता है बच्चों तीव्रता से। ध्वनि का तारत्व संबंधित होता है तीव्रता से। ध्वनि की जितनी ज़्यादा तीव्रता होती है उसके तारत्व उतना ही ज़्यादा होता है। चलिए बच्चों, यहाँ पे हमारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। आगे मैं आपसे कहना चाहूँगी कि आप जो है मेरी ये प्लेलिस्ट को रोज़ रेगुलरली देखते रहें, साथ-साथ आपको जहाँ से भी क्वेश्चंस मिले आप उनको सॉल्व करते चलें और अपनी तैयारी अच्छे से रखें। यहाँ पे मैं प्लेलिस्ट लगा दे रही हूँ जिसमें आपको विज्ञान के सभी पाठों के लगभग अभ्यास प्रश्न मिल जाएंगे जिन्हें आपको याद करने हैं। साथ-साथ आपको ये प्लेलिस्ट भी देखती चलनी है और यहाँ पे मैं एक प्लेलिस्ट और लगा दूंगी जो जिसमें आपको राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा के सारे वीडियोस एक जगह मिल जाएंगे। तो पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।
बाय बाय बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में।